हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, class 10th के मैथ का जो चैप्टर है पहला वास्तविक संख्या है, ठीक है, उसमें आपको ये वाला प्रश्न मिल जाएगा जिसमें कहता है कि सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक aparimey sankhya है। तो एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि इस प्रश्नावली से हमेशा प्रश्न पूछा है, ठीक है, और इस बार भी एकदम से गारंटी है कि इसमें से इस टाइप का प्रश्न पूछेगा जरूर, ठीक है। तो पूछेगा, इसलिए हम क्या करने वाले हैं कि इस वीडियो में ऐसे प्रश्नों का बिल्कुल आसान तरीका बताते हैं किस तरीके से आपको हल करना है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिएगा।
तो देखिए
सबसे पहला चीज़ हमें पता है कि जो चीज़, ठीक है, रूट से बाहर नहीं निकल सकता, अगर निकलता भी है तो दशमलव में निकलता है, ठीक है, तो वो आपका अपरिमेय हो जाता है, ठीक है। जैसे पाँच है तो ये आपका अपरिमेय है, लेकिन कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि ये कैसे अपरिमेय है, ठीक। तो हम क्या करेंगे, अब मान लेंगे, जब इसमें लिखेंगे कि अब हमें तो पता है कि ये क्या है, एक अपरिमेय है, लेकिन कह रहा है सिद्ध कीजिए, तो ठीक है, तो हम मान लेंगे कि रूट पाँच एक parimey sankhya है, ये हम मान लेंगे, ठीक है। अब जब मान लेंगे तो अब इसके सामने एक parimey sankhya भी रखेंगे, तो लिखेंगे रूट का पाँच बराबर में p बटे में q या फिर a बटे में b, जो मन करे वो आप रख सकते हैं, ठीक है। इसमें ये आपका क्या है, parimey sankhya, ये क्या है, aparimey sankhya, ठीक। अब इसके बाद से parimey sankhya में ये नीचे वाला कभी भी क्या होता है, जीरो नहीं होता, ये यहाँ पर लिख देंगे कि जहाँ q not equal to zero है, ठीक है, मतलब कि q कभी भी जीरो नहीं होगा, ठीक है। अब इसके बाद से इसमें बता देंगे कि जो हमारा ये जो p है और या फिर लिख देंगे कि तथा q एक पूर्णांक है, ठीक है, हमने एक p और q को एक पूर्णांक के रूप में लिया है, ठीक है। पूर्णांक क्या होता है, जैसे कि कोई भी अंक हो जाता है, ठीक है, दो चार छः आठ दस बीस पचास, ये सभी क्या है, पूर्णांक है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने क्या कर लिया है कि कोई पूर्णांक ले लिया, ठीक है, ये हमारा क्या है, दोनों एक पूर्णांक के रूप में है, ठीक। अब इसके बाद से लिख देंगे कि पूर्णांक है तथा इसके एच सी एफ, इसके एच सी एफ एक है। अब ये चीज़ आप कुछ लोगों को नहीं समझ में आएगी भाई ये चीज़ क्या है, ठीक है। अब देखिए एच सी एफ एक है का मतलब है कि यहाँ पर P और Q के स्थान पर कोई ऐसा ही संख्या रहेगा जिसको हम या तो वो जैसे कि स्वयं से विभाजित कर सकते हैं, ठीक है, या तो उसको हम एक से काट सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए सात, ठीक है, तो सात का एच सी एफ कितना हो जाएगा, सात का एच सी एफ मतलब कि सात किस किस चीज़ से ये कट सकता है, तो सात आपका स्वयं सात से कटेगा या फिर आपका एक से कटेगा, ठीक है। तो वही इसका एच सी एफ क्या कह दिया जाता है, एक है, ठीक। उसी तरीके से मान लीजिए कितना आपका तेरह है, इसी तरीके से तमाम आपका ग्यारह है, ठीक है। तो ये सभी क्या है, ये जो संख्याएं हैं, ये सभी, इन सभी का एच सी एफ जो होता है वो एक होता है, ठीक। तो पी और क्यू के स्थान पर कुछ इसी तरीके का कोई संख्या है, ठीक है, ये चीज़ इतना क्लियर हो गया। अब इसके बाद से जो इसका, जैसे कि मान लीजिए कि पी और क्यू को क्या करता है, एक के अलावा और कोई भी इसको नहीं काट सकता, यहाँ पर हमने लिख रखा है एच सी एफ एक है का मतलब यही होता है, ठीक है, कि इसको एक के अलावा और कोई भी इसको विभाजित नहीं करेगा, ठीक। बस यही चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब आगे देखिए, अब इसको क्या करेंगे, दोनों पक्षों में वर्ग कर देंगे, लिख देंगे कि दोनों तरफ वर्ग करने पर, ठीक है। तो लिख दिया। अब यहाँ पर हम लिख देते हैं कि अंडर रूट में पाँच और स्क्वायर कर देते हैं, फिर p बटे में q इसका भी स्क्वायर कर देते हैं, तो ये आपका इसके वजह से ये ख़त्म हो जाएगा, बचेगा आपका पाँच, इधर हो जाएगा आपका p का स्क्वायर बटे में आपका q का स्क्वायर, ठीक है। Q को हम इधर कर देंगे तो पाँच क्यू का स्क्वायर बराबर में आपका हो जाएगा पी स्क्वायर, ठीक। अब पाँच को जब हम इधर करेंगे तो ये क्या करने लगेगा, जब क्यू स्क्वायर इधर है, पाँच इधर गुणा कर जाएगा, भाग करने लगेगा, तो हम देखेंगे कि पी स्क्वायर को ये पाँच भाग करने, विभाजित करने लगता है, ठीक है। तो अब यही चीज़ यहाँ पे लिख देना है कि यहाँ पाँच पी पाँच पी स्क्वायर को विभाजित विभाजित करता है, ठीक है। उसके बाद से जब ये स्क्वायर को अगर विभाजित करता है तो स्क्वायर अगर नहीं लगा रहेगा तो भी तो इसको विभाजित करेगा, तो वो भी चीज़ लिख देंगे, ठीक है। लिख देंगे कि तब पी स्क्वायर को विभाजित करता है, ठीक है, अगर स्क्वायर ना लगा रहा है तो भी विभाजित करेगा, ठीक है। तो वही लिखेंगे कि तब पी को भी विभाजित करेगा, यही इतना लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हमें एक चीज़ मिल गया कि हमने शुरू में क्या पढ़ा था कि P को केवल एक विभाजित करता है, ठीक है, इसका एच सी एफ केवल एक है, यहाँ पर तो पाँच भी मिल गया क्योंकि P और पी स्क्वायर दोनों को विभाजित करता है, तो ये चीज़ मिल गया। अब आगे इसको करेंगे, देखिए लिखेंगे कि अब P बराबर में हम ले लेंगे, P बराबर में हम ले लेंगे पाँच सी, ठीक है, ताकि देखना पड़ेगा कि अब Q को भी कोई विभाजित करता है या फिर नहीं करता है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे, ठीक है, लिख देंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो यहाँ पर ये हो जाएगा पी स्क्वायर बराबर में पाँच सी का स्क्वायर, ठीक है। तो पी स्क्वायर बराबर में हो जाएगा पच्चीस सी का स्क्वायर, ठीक। अब देखिए पी स्क्वायर बराबर में यहाँ पर क्या है, पाँच क्यू का स्क्वायर, तो यहीं से हम रख देंगे, ठीक है, मन करे तो इसको समीकरण एक मान ले मान सकते हैं, ठीक। तो हम यहाँ पर रख देंगे, तो पी बराबर क्या है, ये वाला, तो पी के स्थान पर रख देंगे पाँच क्यू स्क्वायर बराबर में आपका पच्चीस सी का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए पाँच इसको काट देगा पाँच बार में, तो आपका क्या बचेगा, क्यू का स्क्वायर बराबर में पाँच सी का स्क्वायर, ठीक। पाँच इधर गुणा कर दीजिए भाग करने लगेगा, तो यहाँ पर हो जाएगा कि क्यू स्क्वायर बट्टे में आपका पाँच बराबर में आपका हो जाएगा सी स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ पर पाँच क्या कर रहा है, क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है, तो यही यहाँ पर लिख देंगे कि यहाँ यहाँ पाँच क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है। तो यहाँ लिख दिया कि यहाँ पाँच जो है क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है। अब जब स्क्वायर वाले को विभाजित कर देगा करेगा तो यहाँ पर जब स्क्वायर नहीं रहेगा तो भी तो क्या करेगा, विभाजित करबे करेगा। तो लिख देंगे कि तब तब क्यू को भी विभाजित करेगा, तब विभाजित करेगा, ठीक। अब देखिए सारा खेल यहीं से आपका शुरू हो जा रहा है। हमने यहाँ पर क्या माना था कि जो एच सी एफ है, मतलब कि पी और क्यू को एक के अलावा और कोई भी इसे विभाजित नहीं करता है, ठीक है। इसलिए हमने लिया था कि इस, इसका जो एच सी एफ है एक है, ठीक। अब यहाँ पर हमें क्या मिल गया, यहाँ पर हमें मिल गया कि पाँच जो है पी स्क्वायर को विभाजित करता है, ठीक है, मतलब कि पी को भी विभाजित करता है। और दूसरा चीज़ मिल गया कि यही पाँच क्यू को भी विभाजित करता है, ठीक है। अब ये चीज़ तो आपका गड़बड़ मिल गया, क्योंकि यहाँ पर हमने माना था कि इसको कोई विभाजित नहीं करेगा एक के अलावा, ठीक। तो ये हमें क्या मिल गया, ये हमें मिल गया विरोधाभास, ठीक। इसी चीज़ को कहेंगे कि यहाँ, यहाँ पर लिख देंगे कि यहाँ विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है, ठीक। और यह क्यों विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है, क्योंकि हमने शुरू में ही यहाँ पर अंडर रूट पाँच जो एक अपरिमेय था हमने इसको परिमेय मान लिया है। बस यही चीज़ यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक। तो यहाँ पर लास्ट में हम लिख देते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिख दिया कि यहाँ विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। क्यों विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है ये चीज़ हमने बता दिया आपको, और यह विरोधाभास हमारी गलत कल्पना के कारण हुआ है, ठीक। बस इतना ही आपको लिख देना और कुछ भी इसमें करने की जरूरत नहीं, ठीक। यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है कि ये सारा चीज़ आपको इजीली क्लियर हो चुका होगा।